अपने हाथ से चाय बना के पीने में मज़ा नहीं आता। सब लोग चले गए हैं रामलला के दर्शन करने अयोध्या धाम। अब बचा मैं अकेला, अब क्या करूं? पीनी पड़ेगी, अब कोई है नहीं है। देखो तो बिना बच्चों के घर कैसा लग रहा है, एकदम से सुनसान पड़ा है, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। कल गए थे, ऐसा लग रहा है जैसे सालों साल से घर खाली पड़ा है। प्रणाम पापा जी। खुश रहो बेटा गिरधारी। आ गए? हाँ आ गया। क्या बात है, अकेले अकेले बैठे चाय पी रहे हैं, बाकी लोग तो दिखाई नहीं दे रहे घर में, सब लोग कहाँ हैं? बैठो बेटा, खड़े क्यों हो? बैठ रहा हूँ पापा जी। बताया नहीं आपने, बच्चे लोग दिखाई नहीं दे रहे हैं, माँ दिखाई नहीं दे रही है, कहाँ हैं सब लोग? अरे बेटा, तेरी माँ, बच्चे, बहू सब लोग रामलला के दर्शन करने अयोध्या गए हैं। ये तो बहुत अच्छी बात है, आप नहीं गए पापा जी, आप भी चले जाते। हाँ बेटा गिरधारी, मन तो मेरा भी था जाने का, रामलला के दर्शन करने का, पर क्या करूं, घर पूरा खाली हो जाता, ताला लगाना सही नहीं था। मैंने सोचा पहले बच्चे घूमाएं, फिर बाद में हम तुम मनोहर सब लोग चलेंगे। ये भी, भी सही है, वो लोग घूम के आ जाएंगे, फिर अपन चलेंगे। अभी दादी नहीं आई है? दादी अभी चाची के पास है क्या? हाँ अभी वो वहीं है, अभी मन लगा है उनका, बात हुई थी हमारी, बोल रही थी आने वाल आने के लिए, तो छोटे बोला कि अभी भैया रहने दो माँ को, अच्छा लगता है। हमने कहा ठीक है, जब तक माँ का मन लगे तब तक रह लें, जब मन ना हो तो बताना, हम ले आएंगे। हाँ ठीक है, लेकिन दादी के बिना अच्छा नहीं लगता है, दादी यहाँ रहती हैं तो अच्छा लगता है। अच्छा तो हमें भी नहीं लग रहा, अब क्या करें। बेटा गिरधारी, हाथ पैर धुल लो, खाना तो अपनी को बनाना पड़ेगा। चलो बढ़िया आटा लगाते हैं, दाल बनाते हैं अरहर की, चोखा बनाते हैं, बढ़िया कैथी की चटनी बनाते हैं, जब तक मनोहर भी ऑफिस से आ जाएगा। फिर टिक्कर ठोकते हैं, बढ़िया खाएंगे तीनों लोग बाप बेटे मिलके, बनाएंगे आराम से, प्रभु का गुण गाएंगे, सो जाएंगे। बिल्कुल टिक्कड़ ही बनेंगे आज तो, ऊपर छत में बनाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल छत में ही बनाएंगे। और हाँ बेटा, तूने बताया नहीं ऑफिस के काम से गया था बाहर, क्या हुआ तेरा काम वाम हुआ कि नहीं? हाँ हो गया है पापा जी काम, एक टेंडर के लिए गया था, वही थोड़ा गड़बड़ा गई है फाइल, उसी में दिक्कत आ रही है। और र, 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 बेटा ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई कहानी तेरी, बता वहाँ तक गया, फिर जाना पड़ेगा? नहीं, जाना वाना नहीं पड़ेगा, यहीं से सही करा के मेल कर दूंगा, सही हो जाएगा सब कुछ। चलो फिर तो सही है, मेहनत बच जाएगी। इतनी दूर का आना जाना खल जाता है। तुमसे बोला कि एक गाड़ी ले लो तो ये बसों की धक्का मुक्की से बच जाओगे। अरे खुद की गाड़ी होगी तो आराम से आना जाना होता रहेगा। अरे कहाँ पापा जी गाड़ी, जानते तो हो इतने खर्चे हैं घर के, बच्चों की पढ़ाई, घर का खर्च, हम्म, रचना की पढ़ाई, अभी उसकी शादी करनी है, उसकी पढ़ाई का पैसा, शादी के लिए पैसे जुटाना है। देख तो रहे हैं आप। गाड़ी आड़ी तो बाद में ले ली जाएगी, अभी गाड़ी तो लेनी ही है उसकी शादी में देने के लिए, पहले उसको निपटाया जाए, इसके बाद घर के लिए ले ली जाएगी। अरे इतना लंबा मत सोचा करो बेटा, सब होता रहेगा धीरे धीरे, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अरे नहीं पापा जी, परेशान नहीं होता हूँ, बता रहा हूँ सिर्फ आपको।
चलो लगाओ गंगा मैया को भोग और खाओ चोखा बाटी खूब पेट भर भर के। फिर चलो थोड़ी देर कीर्तन भजन हो जाए।
क्यों माँ जी, कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे, ऐसा लगता है यहाँ से जाओ ही ना। कितनी मनमोहक जगह है। देखो तो, कल से आज तक पता ही नहीं चल रहा है कि हम कहाँ हैं।
हाँ लक्ष्मी बहू, बात तो तुम बिल्कुल सही कह रही हो। मन तो हमारा भी नहीं कर रहा है यहाँ से जाने का। लगता है संन्यास ले लें, यहीं माला लेके बैठ जाएं सरयू किनारे। हाँ बस राम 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 रटते रहें। हे प्रभु, अपने चरणों में स्थान दे दे, थोड़ी सी, ज़्यादा ना दे तो पैर के नाखून, अंगूठे के नाखून में ही दे दे, यहीं ज़िंदगी बिता लेंगे। तुम्हारे पैर साफ करते करते नौकर बना ले प्रभु अपना।
दादी, एक काम करते हैं ना।
क्या क्या काम करोगे?
अपन लोग ना यही चोखा बाटी का एक ढाबा खोल लेते हैं, सब लोग मिलके यहीं पे रहेंगे और यहीं पे घर बना लेंगे। बस अपन को तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है। <laughs> क्यों हंस रहे हो सब लोग? अरे रोहित इसलिए हंस रहे हैं कि बाटी का कहाँ ढाबा खुलता है, ये तो जगह जगह ठेले में मिल जाती हैं। हम्म? यहाँ पे ना खाना खाने में भी कितना मज़ा आ रहा है। क्यों माँ जी, कहीं बाहर जाओ
एक साथ बैठ के खाना खाओ, कितना कितना खाना खा जाते हैं लोग। वैसे तो देखो घर में तो एक रोटी दो रोटी खा के ही पेट भर जाता है, यहाँ देखना इतनी सारी बाटी बनाई है, सभी ख़त्म हो जाएंगे खाते खाते बातों बातों पे।
<laughs> तभी है दीदी बैठी हैं, आग का तसला अपने पास लेके कि हाथ पैर भी सेकती रहूंगी, खाती भी रहूंगी। क्यों दीदी?
अरे भाई छोटी ये मत पूछो, मुझे ठंडी बहुत लगती है, बिना आग के भाई मैं नहीं खा सकती, जितना खाऊंगी नहीं उतना जड़ा जाऊंगी, इसलिए मैंने पहले से आग भर के रख ली है। चलो शुरू करो जल्दी जल्दी, टाइम बर्बाद मत करो। और देखो खाना कोई बर्बाद मत करना, ठीक है? जितना जितना लिया है सब ख़त्म करना है, और जो बचेगा उसको जूठा मत करना, ठीक है? हाथ मुंह धुल के बढ़िया से थोड़ा बंदरों को खिला देंगे, और जो गरीब लोग होंगे उनको भी खिला देंगे।
नहीं माँ जी, किसी ने जूठा नहीं किया है, हमने पहले से ही सबको अलग अलग से लगा दिया था, सब फ्रेश रखा है, कोई भी खा सकता है।
हाँ हाँ वही कह रहे हैं। बच्चों अगर चाहिए तो दोबारा मांग लेना, लेकिन आज जूठे हाथ मत छूना, ठीक है ना?
जी दादी। माँ जी मैं क्या कह रही थी?
क्या बोलो?
यही कि खाते खाते भजन हो जाए, खाना भी खाते जाएंगे, प्रभु का भजन भी गाते जाएंगे, खाने में थोड़ा आनंद बढ़ जाएगा, प्रभु का इसी में थोड़ा सा मन आ जाएगा तो खाना और स्वादिष्ट बन जाएगा। कितनी चिड़ियाँ चहक रही हैं देखो तो, चू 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 चू, कितना अच्छा लग रहा है इधर, है ना?
और क्या प्रिया,
ये सब राम लला की महिमा है, राम की चिड़ियाँ हैं तो चहकेंगी नहीं। कितना सुंदर लगता है, कितना सुहाना है। हे प्रभु, बड़े दिनों के बाद बुलाया आपने हमें अयोध्या।
चलो तो फिर होना हो एक भजन ही गा लो।
माँ जी एक बात पूछनी थी आपसे, हम भूल गए। ये बताइए, जब अपन दर्शन करने गए थे प्रभु के तो वहाँ रामलला भर की मूर्ति थी, लक्ष्मण जी और सीता जी की नहीं थी, क्यों?
ये तो हमें भी सुनता बहू पता नहीं है, हमने भी तो यही सोचा था कि रामलला अकेले हैं और सीता जी क्यों नहीं है।
अरे रामलला है वो, उनकी बचपन की मूर्ति है वो। अरे दीदी तो क्या हुआ, सीता जी और लक्ष्मण जी तो होने चाहिए, हैं? अधूरे हैं, पूरे तो वो तभी होंगे जब सीता जी आएंगी, लक्ष्मण जी आएंगे। ऐसा लगता है जैसे बेचारे अकेले अकेले खड़े हैं।
अरे वो त्रिलोकीनाथ हैं, पालनहार हैं, वो अकेले कैसे हो सकते हैं भला। अब सीता जी दिखाई नहीं देती हैं, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो है नहीं, वो तो उनके साथ में ही है।
वो कभी अलग हो सकते हैं। देखिए तो भक्तों की कतार लगी है, टूट नहीं रही है, हैं? देखो तो सरयू नदी किनारा तक खाली नहीं मिल रहा है।
सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, मोहे मीठो मीठो सरजू जी का पानी लागे। सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, मोहे मीठो मीठो सरजू जी का पानी लागे। सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, मोहे मीठो मीठो सरजू जी का पानी लागे।
धन्य कौशला धन्य कैकेयी धन्य सुमित्रा मैया, धन्य भूप दशरथ के आंगन खेलत चारों भैया।
सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, सरजू जी का मीठा मीठा पानी लागे। मीठी तोतली रसीली प्रभु की बाणी लागे, बाणी लागे, सरजू जी का मीठा मीठा पानी लागे।
सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, मोहे मीठो मीठो सरयू जी का पानी लागे।
सीता राम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे, मोहे मीठो मीठो सरजू जी का पानी लागे।
बोलिए सियापति रामचंद्र की
जय।
वाह भाई वाह, मजा आ गया, दिल खुश कर दिया। लक्ष्मी बहू, बहुत सुंदर भजन गाया तुमने।
सही बात दीदी, आज जो दिल में था वही भजन गा दिया। ये बिल्कुल सेम टू सेम कर दिया, बिल्कुल कॉम्बिनेशन मिला दिया आपने आज।